हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में हम Physical education से रिलेटेड कुछ most important top 20 question discuss करेंगे जो आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को समय से मिल सके। तो शुरुआत करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, योग शास्त्र में योग को कितने भागों में बांटा गया है? तो इसको कितने भागों में डिवाइड किया गया है ये आपको बताना है। 8 भागों में बांटा गया है, 16 भागों में बांटा गया, 10 भागों में या फिर 15 भागों में बांटा गया है। तो बताइएगा राइट आंसर कौन से ऑप्शन से रिलेट करेगा, ए, बी, सी या फिर डी उत्तर। तो यहां पे जो सही आंसर से रिलेट करता है आपका 8 भागों में बांटा गया है, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाता है, ए उत्तर सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यहां से क्वेश्चंस हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। डायबिटीज में महत्वपूर्ण योगा का नाम लिखना है, कौन सा होता है? प्रथम मंडूक आसन होता है, वज्रासन होता है, मयूरासन होता है या फिर भुजंगासन होता है। बताइएगा डायबिटीज के लिए महत्वपूर्ण योगा कौन सा होगा? तो यहां जो आंसर हो जाएगा, जितने भी लोगों ने प्रथम मंडूक आसन अटेम्प्ट किया है उन सभी का आंसर सही हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। श्रेय किस प्रकार के रक्तवाहक हैं? ये किस प्रकार के रक्तवाहक हैं? शुद्ध रक्तवाहक हैं, अशुद्ध रक्तवाहक हैं, उपरोक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। थोड़े से नए क्वेश्चंस हैं, तो बताइएगा यहां पे कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा। इसके पहले के वीडियोस के लिए यूट्यूब पर सर्च करिएगा physical education by pankaj sir, जो भी पार्ट आप देखना चाहते हैं वह पार्ट आप लोग वहां से देख सकते हैं। पेड ग्रुप से जुड़ने के लिए nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट करके आप लोग पेड ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। बैच आप लोग का स्टार्ट कर दिया गया, फर्स्ट ऑफ सितंबर से ये रन में आ जाएगा, यानी शुरुआत हो जाएगी। तो यहां पे सही आंसर से जो रिलेट करता है आपका अशुद्ध रक्तवाहक के साथ में रिलेट करेगा, बी ऑप्शन सही आंसर होगा, बी उत्तर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। पेट की चर्बी को कम करने वाले एक आसन का नाम बताना है। यह कौन सा आसन है? भुजंगासन है, वज्रासन है, मयूरासन है या फिर प्रथम मंडूक आसन है।
बताइएगा। 24 पेट की चर्बी को कम करने वाले एक आसन का नाम बताना है। ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो सही आंसर यहां पर रिलेट करेगा भुजंगासन हो जाएगा, ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। सूर्य भेदी प्राणायाम में श्वास किस नासिका से लिया जाता है? किस नासिका के द्वारा लिया जाता है? बाईं नासिका से, दाईं नासिका से, उपरोक्त दोनों से, या फिर डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। बताइएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 25 नंबर, सूर्य भेदी प्राणायाम में श्वास किस नासिका से लिया जाता है? बताइए राइट आंसर कौन सा उत्तर हो जाता है। 25 नंबर दाईं नासिका हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, बी उत्तर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। एक मिनट में हृदय कितनी बार धड़कता है? तो एक मिनट में हृदय कितनी बार धड़कता है? बहत्तर बार, पचहत्तर बार, सत्तर बार या फिर सतहत्तर बार। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, 72 टाइम्स यानी ए ऑप्शन से रिलेट करता है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। आपको Physical education के साथ साथ में जीएस से रिलेटेड भी क्वेश्चन पेड ग्रुप में प्रोवाइड किए जाएंगे, जो भी ज्वाइन करना चाहते हैं वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? 206 होती है, 210 होती है, 301 होती है या फिर 305 होती है। तो बताइए शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी हो जाती है? 206 से रिलेट करेगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत आसान सा क्वेश्चन ये भी था, सभी का सही होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेमोरी कैसे बनती है? तो ये बताना है आपको, एक कंप्यूटर भी आपके सब्जेक्ट में टॉपिक में दिया हुआ है Physical education में, तो इससे संबंधित भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। मेमोरी कैसे बनती है? सर्किट के सेट से बनती है, सेल के कनेक्शन से बनती है, तारों का जो सेट होता है उससे बनती है, या फिर ऑप्टिकल फाइबर का सेट जो होता है उससे मेमोरी बनती है। बताइएगा। तो यहां पे जो मेमोरी रिलेट करेगी ये सेल का कनेक्शन हो गया, सर्किट का सेट हो जाएगा। राइट आंसर जो 28 में हो जाता है आपका बी ऑप्शन होगा। जितने भी लोगों ने सेल का कनेक्शन अटेम्प्ट किया है सभी का उत्तर राइट हो जाएगा, बी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। हार्ड डिस्क बनाने वाली विश्व की सबसे बड़ी कंपनी है आईबीएम है, यानी इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, माइक्रोसॉफ्ट या फिर सीगेट या फिर इनमें से कोई नहीं।
तो सबके माइंड में जो आंसर आ रहा होगा माइक्रोसॉफ्ट आ रहा होगा, ये हो गया गलत आपका। आईबीएम भी गलत हो जाएगा क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट और आईबीएम का नाम आप सभी ने बहुत सुन रखा होगा, लेकिन यहां जो सही आंसर होगा सी गैट से रिलेट कर जाएगा, सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही हो जाएगा। हार्ड डिस्क बनाने की विश्व की सबसे बड़ी कंपनी है सी गैट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। आरपानेट के द्वारा भेजा गया, यानी जो आरपानेट है इसके द्वारा भेजा गया पहला मैसेज क्या था? आई ओ था, हेलो था, हाय था या फिर I am था? बताइए आरपानेट के द्वारा भेजा गया पहला मैसेज कौन सा था? ऑप्शन यहां पे ए, बी, सी या फिर डी, कौन सा राइट आंसर से रिलेट करता है? तो बिल्कुल सही आंसर है ए ऑप्शन से संबंधित है, ए उत्तर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। केवीएस में क्वेश्चंस एक से दो पूछ लिए जाते हैं कंप्यूटर से रिलेटेड भी, तो ध्यान रखिएगा आपका चाहे तो lt grade हो, चाहे तो केवीएस हो, चाहे डी डबल एस बी हो, सभी चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ना है तभी आप लोग अच्छा स्कोर कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर है थर्टी फर्स्ट, भारत की सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? तो भारत की सिलिकॉन वैली मुजफ्फरनगर को कहा जाता है, बेंगलोर को कहा जाता है, देहरादून को कहा जाता है या फिर ग्रेटर नोएडा को कहा जाता है? बताइएगा। तो भारत का जो सिलिकॉन वैली से रिलेट करता है बेंगलुरु रिलेट करता है, यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, बी उत्तर राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आ रहा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको Physical education से रिलेटेड और जीएस से रिलेटेड आपको चैनल पर प्रोवाइड किया जाता है। जो भी पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं nine six two one eight one nine two zero nine पर कॉन्टैक्ट करके पेड ग्रुप से भी ज्वाइन हो सकते हैं। पेमेंट आप लोग इसी नंबर पर फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, व्हाट्सएप पेमेंट या फिर किसी दूसरे के द्वारा भी आप पेमेंट कर कर स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर है आपका थर्टी टू, सिलिकॉन वैली कहां पर स्थित है? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। शिकागो होगा, लॉस एंजल्स होगा, लंदन होगा या फिर नई दिल्ली होगा। तो यहां पे बेंगलुरु आप लोग अभी ऊपर पढ़ चुके हैं, तो सिलिकॉन वैली कहां पर स्थित है? भारत में अगर बात की जाए तो बेंगलुरु हो जाएगा, जबकि विश्व में अगर बात कर ली जाए तो सिलिकॉन वैली ये आपका ऑप्शन के अकॉर्डिंग हो जाएगा शिकागो। लेकिन आप लोग जब सर्च करेंगे कैलिफोर्निया अमेरिका आपका सर्च होके आएगा, तो राइट आंसर अगर आपका कैलिफोर्निया दिया हुआ तो राइट आंसर से रिलेट करेगा कैलिफोर्निया अमेरिका, और यहां पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग शिकागो हो जाएगा, ए ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर है, पुरुषों की क्रॉस कंट्री की दौड़ कितने किलोमीटर की होती है? तो यह कितने किलोमीटर की होती है? दस किलोमीटर, बारह किलोमीटर, पंद्रह किलोमीटर या फिर तेरह किलोमीटर, बताइएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है lt grade के लिए।
पुरुषों की क्रॉस कंट्री दौड़ बताना है आपको। यह आपका 10 किलोमीटर नहीं होगा, 12 किलोमीटर से रिलेट करेगा। बी ऑप्शन सही आंसर हो जाता है, बी उत्तर सही होगा। इसके पहले के वीडियोस के लिए यूट्यूब पर सर्च करिएगा physical education by Pankaj sir. GS अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो physical education by GS search करिएगा, आपको जीएस से रिलेटेड भी क्वेश्चंस मिल जाएंगे क्योंकि 3 से 4 वीडियोस अपलोड किए जा चुके हैं। तो महिलाओं की क्रॉस कंट्री कितने किलोमीटर की होती है? तो ये 10 किलोमीटर की होती है, 15 किलोमीटर की होती है, 12 किलोमीटर या फिर 8 किलोमीटर। जल्दी से आप लोग आंसर अपना अटेम्प्ट करिएगा और साथ में स्कोरिंग भी करते रहिएगा कि 20 में से आपके कितने क्वेश्चंस सही होते हैं, क्योंकि मॉक टेस्ट जितने ज्यादा आप लोग लगाएंगे, क्योंकि आप लोग थ्योरी वगैरह अपनी बुक से पढ़ते रहते हैं और जब आप मॉक टेस्ट लगाते हैं तो आपको पता चलता है कि कितना स्कोर कर रहे हैं और कितनी आपकी तैयारी चल रही है और कौन से पोर्शन को अभी कितना तैयार करना है। तो 34 नंबर का सही आंसर हो जाएगा 8 kilometre, D option right answer हो जाएगा, डी उत्तर सही हो जाएगा। कंटिन्यूटी आप लोग अवश्य बना रखिएगा क्योंकि कंटिन्यूटी बहुत जरूरी है। क्रॉस कंट्री दौड़ की कितनी दूरी डामर वाली रोड पर ज्यादा से ज्यादा रखी जाती है? कुल दूरी का 20%, कुल दूरी का 10%, कुल दूरी का 15% या फिर कुल दूरी का 25%? बताइएगा। नया क्वेश्चन है, सही कौन से ऑप्शन से आप लोग रिलेट करेंगे? ए, बी, सी या फिर आपका डी ऑप्शन यहां पे सही आंसर होगा। जल्दी से आप लोग अटेम्प्ट करिएगा, राइट आंसर कौन सा होता है। क्वेश्चन को एक बार पढ़िएगा, क्रॉस कंट्री दौड़ की कितनी दूरी डामर वाली रोड पर ज्यादा से ज्यादा रखी जाती है? तो राइट आंसर होगा कुल दूरी का 20%, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। न्यू एजुकेशन पॉलिसी में आप लोगों का कंपलसरी कर दिया गया सब्जेक्ट Physical education को, इसलिए आप लोग तैयारी करते रहिएगा क्योंकि आने वाले समय में 6 टू 8 स्टैंडर्ड के लिए भी भर्तियां निकलेंगी, उसके लिए हो सकता है आप लोग को भी टेट देना पड़े क्योंकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में टेट को अनिवार्य किया गया है। तो आप लोगों के लिए अभी तक तो टेट का प्रावधान नहीं था, लेकिन वहां पे जिस तरीके से जो भी होता जाएगा वह आप लोग को बता दिया जाएगा। इसलिए मेहनत करते रहिएगा क्योंकि वैकेंसीज आपको आने वाले समय में देखने के लिए मिलेंगी Physical education से रिलेटेड।
अमृत दीवान खिलाड़ी किस खेल से संबंधित हैं? ये किस गेम से रिलेट करते हैं? क्रिकेट से रिलेट करते हैं, बैडमिंटन से रिलेट करते हैं, टेबल टेनिस, कबड्डी। और जो भी वैकेंसी आएगी सारी वैकेंसीज में एग्जाम होगा, कोई वैकेंसी आपकी मेरिट पे आधारित नहीं होगी, इसलिए मेहनत करिएगा जिससे अभी से आप लोग की तैयारी रहे, तो जब भी वैकेंसी आए आप लोग अपनी एक सीट सुनिश्चित कर सकें। तो अमृत दीवान खिलाड़ी जो है ये किस खेल से रिलेट करते हैं? ये आपके बैडमिंटन से रिलेट करते हैं, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इस तरीके के डायरेक्ट क्वेश्चन इस बार आप लोगों ने देखा है कि टीजीटी में पूछे गए थे। सैयद मोदी खिलाड़ी किस खेल से संबंधित हैं? ये किस गेम से रिलेट करते हैं? क्रिकेट, बैडमिंटन, टेबल टेनिस या फिर वॉलीबॉल। तो यहां पे आपका राइट आंसर जो हो जाएगा <coughs> बैडमिंटन से रिलेट कर जाएगा, बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेट किस खेल से संबंधित है? लेट यहां पे बहुत से लोग क्रिकेट को अटेम्प्ट कर देंगे तुरंत, लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा यहां पे आयोग अगर यही ऑप्शन देगा तो यहां पे आपका बैडमिंटन से रिलेट करेगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। वहां आपने क्रिकेट में सुना होगा लेट कट यानी अपर कट, ये सब सुना होगा, लेकिन लेट शब्द जो रिलेट करेगा ये बैडमिंटन से संबंधित है, ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। आज की इस वीडियो का सेकंड एंड लास्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, बैडमिंटन में प्रथम अर्जुन पुरस्कार विजेता कौन है? जेसी वोहरा है, एन एम नारेकर एवं मीना शाह हैं, या फिर मीर कासिम अली हैं, या फिर देवेंद्र आहूजा हैं? बताइएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट, बैडमिंटन में प्रथम अर्जुन पुरस्कार विजेता का नाम बताना है आपको, सही आंसर कौन सा उत्तर होगा? जल्दी से अपना राइट आंसर आप लोग अटेम्प्ट करिएगा। पेड ग्रुप से जुड़ने के लिए nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट करके आप लोग पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसके लिए आप लोग पेमेंट कर सकते हैं फोन पे, गूगल पे, अमेजन पे, पेटीएम अकाउंट पे, या फिर व्हाट्सएप पेमेंट, या फिर किसी दूसरे के द्वारा भी आप पेमेंट कर कर स्क्रीनशॉट इसी नंबर पर सेंड कर सकते हैं। जैसे आप स्क्रीनशॉट सेंड करेंगे तुरंत आपको ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा और साथ में जो इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स हैं वो भी आपको अवेलेबल करा दी जाएंगी। तो क्वेश्चन नंबर है थर्टी नाइन, आंसर बताइए। जो ज्वाइन होना चाहते हैं वो ज्वाइन हो सकते हैं। एन एम नारेकर एवं मीना शाह से रिलेट करता है, बी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, बैडमिंटन में दूसरा अर्जुन पुरस्कार विजेता कौन है? अभी आपने पढ़ा है कि पहला किसको मिला था? एन एम नारेकर एवं मीना शाह को मिला था, जबकि दूसरा किसे प्राप्त हुआ है ये आपको बताना है, दिनेश खन्ना को मिला है। डी ऑप्शन राइट आंसर होता है, डी उत्तर सही हो जाएगा। ये थे आज के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट Physical education से रिलेटेड टॉप 20 क्वेश्चन। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मोस्ट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो आपको Physical education और जीएस से रिलेटेड चैनल पर प्रोवाइड किए जाते हैं। और जो भी ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं nine six two one eight one nine two zero nine पर कांटेक्ट करके ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। जिसके लिए अगर आप लोग अभी से तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग पेमेंट इसी नंबर पर करिएगा और स्क्रीनशॉट सेंड करिएगा, तुरंत आपको वहां पे ज्वाइन कर दिया जाएगा। तो नए वीडियो में मिलते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार। पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा, एग्जाम में आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी।